Hello दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं डिलीट हुई वीडियो को कैसे वापस लाते हैं। अगर आपके मोबाइल फ़ोन से गलती से आपकी वीडियो डिलीट हो गई है और वो वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी और आप चाहते हैं उस वीडियो को वापस लाना, तो इस वीडियो में मैं आज आपको ऐसे दो तरीके बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप अपनी डिलीट हुई वीडियो को वापस ला सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में, वो भी ओनली 10 मिनट के अंदर। अगर आप भी अपनी वीडियो को वापस लाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको डिटेल से जानकारी देखने को मिलने वाली है। और दोस्तों, अगर आपकी डिलीट हुई वीडियो वापस आ जाती है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दें। तो अब चलिए चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। तो अब बात कर लेते हैं, अगर हमारे मोबाइल फ़ोन में से वीडियो डिलीट हो जाती है तो उसे किस तरह से वापस लाते हैं। उसे वापस लाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में अपनी गैलरी को ओपन करना है। अगर आपकी वीडियो गैलरी से डिलीट हुई है, अगर आपकी वीडियो आपके फाइल मैनेजर से या फिर माई फाइल से डिलीट हुई है तो आपको उसे ओपन कर लेना है। तो हमारी वीडियो फ़ोटो से डिलीट हुई है तो हम सिंपली फ़ोटो यहाँ पर सर्च कर लेंगे। फ़ोटो सर्च करने के बाद सिंपली फ़ोटो वाले ऐप को हमें ओपन करना है और एल्बम पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमें स्क्रॉल डाउन कर नीचे आना है। यहाँ पर लिखा हुआ है रिसेंटली डिलीट, आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपके सामने आपकी वो वीडियो आ जाएगी जो आपके मोबाइल फ़ोन से डिलीट हुई है। दोस्तों, एक बात का आपको ध्यान रखना है, ये ऑप्शन आपको सभी मोबाइल फ़ोन में अभी के टाइम में देखने को मिलने वाला है। अगर आपकी वीडियोस आपके गैलरी वाले ऐप में से डिलीट हुई है तो वहाँ पर भी आपको रिसेंटली डिलीट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपकी वो वीडियो आ जाएगी जो आपके मोबाइल फ़ोन से डिलीट हुई है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारी ये तीन वीडियो हैं जो हमारे मोबाइल फ़ोन से डिलीट हो गई थी। तो अब हमें अगर इन्हें रिकवर करना है तो सिंपली रिस्टोर पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर क्लिक कर देंगे और ये वीडियो हमारी उसी फोल्डर में जाकर सेव हो जाएगी जिस फोल्डर से ये वीडियो हमारी डिलीट हुई है। तो अब हम यहाँ से बैक करते हैं। यहाँ से बैक करने के बाद अब बात करते हैं माई फाइल की। अगर दोस्तों आपकी वीडियो माई फाइल में से या फिर फाइल मैनेजर में से डिलीट हुई है तो सिंपल फाइल मैनेजर सर्च करना है। ये सर्च करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर लिखा हुआ है रिसेंटली डिलीट, आपको ये फोल्डर ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने आपकी वो वीडियो आ जाएगी जो आपकी यहाँ से डिलीट हुई है। तो आप उस पर होल्ड करके रखेंगे और रिस्टोर पे क्लिक कर देंगे। वो वीडियो आपकी उसी जगह जाकर सेव हो जाएगी जहाँ से वो डिलीट हुई थी। तो इस तरह से भी आप अपनी डिलीट हुई वीडियो को वापस ला सकते हैं। ये प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा इजी है डिलीट हुई वीडियो को वापस लाने का। तो अब बात कर लेते हैं, अगर हमारी वीडियो इस तरह से भी वापस नहीं आती है या फिर हमने यहाँ से भी अपनी वीडियो को डिलीट कर दिया है तो हम कैसे अपनी वीडियो को वापस ला सकते हैं।
उसके लिए फिर आपको प्ले स्टोर पे आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है delete video recovery, तो ये ऐप आपके सामने आएगा। बात करें इस ऐप की रीडिंग की, 3.5 इस ऐप की रीडिंग है और डाउनलोड है इस ऐप के 10 मिलियन प्लस। तो आपको ये ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। ऐप इंस्टॉल होने के बाद सिंपली आपको ये ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन करना है। ऐप ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आप क्लिक करेंगे रिस्टोर पे। यहाँ पर आपके सामने पाँच सेकंड का एड आता है, आपको ये एड यहाँ से स्किप कर देना है इस तरह से, और आप यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर देंगे और जो भी आपकी डिलीट हुई वीडियो रहेगी वो यहाँ पर रिकवर होनी स्टार्ट हो जाएगी। आपको यहाँ पर वेट करना होता है, जितनी ज़्यादा आपकी वीडियो रहेगी उतनी ज़्यादा आपको यहाँ पर टाइम लगेगा आपकी वीडियोस को वापस आने में। अगर आपकी वीडियो कम है तो कम टाइम यहाँ पर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी अभी तक 150 डिलीट फाइल रिकवर हो चुकी है और अभी भी प्रोसेसिंग चल रही है। तो अभी हम यहाँ पर कुछ सेकंड का वेट कर लेते हैं, देखते हैं कितनी वीडियो हमारी वापस आती है जो हमने डिलीट करी है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे मोबाइल फ़ोन में दो सौ इक्यासी फाइल्स रिकवर हो गई है। तो अब हमें इन्हें चेक करना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है वी रिस्टोर वीडियो, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके सामने एड आता है, तो आपको ये एड यहाँ से स्किप करना है। सिंपली आप स्किप पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप इस तरह से कट कर देंगे तो ये एड यहाँ से कट हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों स्कैनिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम क्लिक करेंगे शो डिलीट फाइल पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड का एड आता है, तो आपको ये एड यहाँ पर स्किप करना होता है। सिंपली हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे और इस एड को स्किप कर देंगे। तो यहाँ पर अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे हमारे मोबाइल फ़ोन में कुछ वीडियो थी जो हमने काफ़ी टाइम पहले डिलीट कर दी थी, वो वीडियो यहाँ से रिकवर हो गई है। एक बात का आपको दोस्तों ध्यान रखना है, आपकी यहाँ पर सभी वीडियो वापस नहीं आती है, कुछ वीडियो आपकी यहाँ पर वापस आती है। और कभी-कभी ऐसा होता है इस ऐप में जो आपकी वीडियो रहती है जो आपकी गैलरी में सेव रहती है पहले से ही, वो भी ये ऐप वापस कर कर ला देता है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी डिलीट हुई वीडियो को वापस ला सकते हैं। अब हमें अगर ये वीडियो अपनी गैलरी में सेव करनी है तो सिंपली इस पर होल्ड कर रखेंगे इस तरह से, या फिर इस तरह से आप इन पर टिक लगा देंगे और ये वीडियो आप रिस्टोर नाउ पे क्लिक करके अपनी गैलरी में ले जाकर सेव कर सकते हैं। और ये वीडियो फिर आप कॉपी करने के बाद चाहे तो अपने पेन ड्राइव में, लैपटॉप में, डेस्कटॉप में भी सेव कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी डिलीट हुई वीडियो को वापस ला सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।